लोगसभा चुनाओ के छटे चरण का प्रचार गुरुवार शाम खत्म हो गया। पर मतदान होना है। उन्मोत्रप्रदेश की 14, हर्याना की सभी 10, बिहार और पश्चिम बंगाल की 8-8, दिल्ली की सभी 7, ओडिसा की 6, और जारखंड की 4 सीटेश शामिल है। वहीं जबो कश्मीर की एक सीट पर भी लोग वोट डालेंगे। मनोश तिवारी, करहिया कुमार, दिलेश लाल यादाव निर्गुआ, महबूबा मुफ्ती और मनोहर लाल खटर समेत, कई केंद्रिय मंत्रियों के इसमत का फैसला इसी चरण में EVM में बंध हो जाएगा। चटे चरण में विभिन राजनितिक दलों के कुल 889 उमीद्वार मैदान में हैं। उमीद्वार बनाया है, वहीं कॉंग्रेस के करहिया कुमार उन्हें टककर दे रहे हैं। 2014 के लोगसबा चुनाओं में मनोश तिवारी को 45.25% मत मिले थे और उन्होंने आमाद्मी पार्टी के उमीद्वार प्रोफेसर अनंत कुमार को पराजित किया था। वहीं नई दिल्ली लोगसबा सीट पर पूर्व केंद्री मंत्री सुश्मा सुराज की बेटी बांसुरी सुराज और आमाद्मी पार्टी के नेता सुमनाद भारती के बीच मकाबला है। 2014 के लोगसबा चुनाओं में भाजपा की मिनाकशी लेखी ने इस सीट से आम आदमी पार्टी के आशीश खेतान को पराजित किया था। लेकिन बीजेपी ने इस बार बांसुरी सुराज को उनकी जगा टिकट दिया है। यूपी के सुल्तानपुर लोगसबा सीट से बीजेपी ने पूर्व केंदरी मंत्री मिनका गांधी को अमीदवार बनाया है। उनके खिलाफ सपा ने राम भुआल निशाद को चुनावी मैदान में उता रहा है। 2019 लोगसबा चुनाव में इस सीट से मिनका गांधी ने बीएसपी के चंदर भदर सिंग को पराजित किया था। वहीं आजबगर लोगसबा सीट से बीजेपी के दिने शलाल यादाव निरुआ और सपा के धरमेंदर यादाव के बीच मकाबला है। जमो कश्मीर के अनंतनाग राजोरी लोगसबा सीट पर महभूबा मुफ्ती मिया अलताफ लारवी और जफर इकबाल खान मनहास के बीच मकाबला है। इस सीट पर तीसरे चरण में मददान होना था लेकिन इसे टाल कर छटे चरण में कर दिया गया। पश्चिम बंगाल की तमलूक लोगसबा सीट पर बीजेपी ने रेटायर जज अभीजीत गंगोपाध्याय को उता रहा है। वहीं टीमसी के देबांग विशु भटा चारे भी चुनावी मैदान में है। अभीजीत गंगोपाध्याय हाल ही में नयाजीश पत से इस्तीफा देकर चुनाव मैदान में उतरे हैं। हर्याणा के करनाल लोगसबा सीट से बीजेपी ने पूर्व सियम मनोहर लाल खटर को प्रत्याशी बनाया है। जबकि कॉंग्रेस ने दिव्यानशु बुद्धी राजा और जेजेपी ने देवेंदर कादियान को मैदान में उतरा है। इस सीट पर साल 2019 में बीजेपी के संजेब हाटिया ने कॉंग्रेस के कुलदीप शर्मा को पराजित किया था। वही कुरुक्षित्र लोगसभा सीट से बीजेपी ने उद्योगपती नवीन जिंदर को मैदान में उतरा है। आम आदमी पार्टी ने सुशिल गुपता और इनेलों ने अभैच उठाला को प्रत्याशी बनाया है। साल 2019 के लोगसभा चुनाओं में बीजेपी के नायप सिंग सैनी ने कॉंग्रिस के निर्मल सिंग को यहां से पराजित किया था। ओडिसा के पुरी लोगसभा सीट से बीजेपी ने संबित पात्रा को उमीदवार बनाया है। बीजेपी के अरूप पत्नायक और कॉंग्रिस ने जैनारायन पत्नायक को उनके खिलाफ मैदान में उतारा है। 2019 के लोगसभा चुनाओं में बीजद के पिनाकी मिस्रा ने संबित पात्रा को हराया था। वहीराज जी के संबलपुर लोगसभा सीट से बीजेपी ने केंद्री मंत्री धर्मेंदर प्रधान को मैदान में उतार दिया है। उनके खिलाफ बीजेडी के प्रणाव प्रकाश दास मैदान में है। साल 2019 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी के नितेश गंगा देव ने बीजेडी के नलिनी का अंता प्रधान को पराजित किया था।